हलो फ्रेंड मैं हूं सिवानी मिस्टरा स्वागत है आप सभी का डिजाइन पूर में आज मैं आपको बैक ब्लाउ डिजाइन बताऊंगी तो मैंने देख लीजिए ब्लाउ उसका कपड़ा लिया इसकी मैंने लंबाई जो है साड़े 13 इंच रखा हुआ है और 3 इंच की चोड कटिया है अब गले की लेंथ लेंगे तुम्हính गले का लंबाई एदेखे साड़े curiosity नौ इंच रख रहें यहां से मैंने मार्किंग किया सेम इस तरीके से गले की पूरी कटिंग कर देंगे तो देख लीजिए मैंने अस्तर के गले की कटिंग कर दिया है मैंने ब्लाउस को कपड़ा लिया ब्लाउस के कपड़े के भी गले को अच्छे से पूरा कट कर लीजिएगा अब इसकी स्टीचिंग क करनी है तो दोनों कपड़ों को बिल्कुल बराबर में रख देंगे और इसके बाद एक सिलाई लगा के पहले गले को हम इस्टीच कर लेते हैं अच्छे से तो मैंने देछ लीटी पुरे गले की स्टीचिंग कर दिया है ऐसे कर दीचेगा अब ब्लाऊस की और राउन स्टीचिंग करेंगे अस्तर कपड़े को बिल्कुल बराबर करते हैं पूरे ब्लाऊस की स्टीचिंग कर लेंगे तो यह मैंने completely पुरे blouse की stitching कर दिया है अब इस पे जो मुझे design करना तो इसको side में करेंगे और यह मैंने bookram गुनिया है bookram को मैंने double fold करके रखा हुआ है इसके उपर देखिए जो मैंने अस्तर का कपड़ा कट करके निकाला था गले में से उसको बिलकुल बराबर में रख देंगे और side से उसके marking कर देते हैं देख लीजिए मैं mark कर रही हूँ कैसे बिलकुल बराबर में mark कर रही हूँ तो ऐसे मैंने गले के marking कर दिया उसका design आच चुका इब इसकी cutting करना है तो जैसे design आया हुआ same उस design में cutting कर लीजिएगा यह देखिए मैंने cutting कर दिया है नीचे से इसके हम setting कर देते हैं पूरा कर लिए हैं अब इसको side करेंगे तो पहले हम इसके गले की जो extra fabric को उसको cut करके निकाल देते हैं तो मैंने देखिए पुरा extra fabric cut करके निकाल दिया नीचे के side से पुरा set कर लीजिएगा अब जो मैंने थोड़ा-थोड़ा fabric अब देखि नीचे के side से छोड़ा हुआ है उसको हम fold करके stitch करेंगे तो अच्छे से fold करते हैं सिलाई लगा कि पूरा stitching कर दीजिएगा था वीडियो में देख रहे होंगे मैं कैसे stitching कर दीजिए मैंसे आप भी stitching कर लीजिएगा पूरा अच्छे से नीचे के side से fold करते हैं पूरा stitch कर दीजिएगा तो मैंने देख लीजिए completely पूरा stitching कर दिया है अब इसको blouse के साथ में जॉइंड करेंगे तो मैंने blouse लिया इसके गले पर अच्छे तरीके से पूरा पहला लीजिएगा और बिल्कुल बराबर करते हैं blouse बक्रम की जो मैंन stitching कर रही हूं सेम इस तरीके से आप भी बिल्कुल बनाते हो गले के पूरा इस पट्ठी को stitch कर लीजिएगा तो मैंने completely पूरी stitching कर दिया है पट्ठी की अब इस पे cut लगाएंगे छोटे-छोटे cut पुरा लगा दीजिएगा जिससे जम इसे पलट कर सीधा करें तो इसका model और design सेम है जैसे हम बनाना चाहते हैं और cut ध्यान से लगाएंगा कि हमारे सिलाई पे ना लगे तो मैंने देखिए पुरा cutting इस पे लग कर दिया है छोटे-छोटे अब इसको पलट कर सीधा कर देंगे अच्छे से तो आप वीडियो में देख रहे होंगे कैसे मैं इसको सीधा कर रहे हूं सेम ऐसे आप भी सीधा कर दीजेगा तो मैंने पुरी डिजाइन को अच्छे से सीधा कर दिया एक गले को अब एक सिलाई लगा कि गले की स्टीचिंग कर देंगे तो मैंने अच्छे से पुरी सिलाई लगा कि एक गले को स्टीच कर दिया है अब इनीचे के साइड से पहले मैं ट्रक्स लगा लेती हूं इसको डबल फोल्ड करेंगे और इसके वाद ट्रक्स की सिलाई कर लेते हैं यहां से अच्छे से माप लेते हो ट्रक्स की स्टीचिंग कीजेगा तिया मैंने ट्रक्स की स्टीचिंग कर दिया एक साइट से दूसरे साइट से भी माप लेते हो अच्छे से यहां से भी ट्रक्स की स्टीचिंग कर लेंगे तो दोनों साइट से मैंने ट्रक्स की कर देंगे पूरा तो मैंने देखें पुरा कम्प्लेटली पट्टी की स्टीचिंग कर दिया है यह आपको दिख रहा हो का वीडियो में अब इस पे मुझे डेजाइन करने के लिए पहले गले पे लैस लगाएंगे तो मैंने लैस लिया है और गले पे अच्छे तरीके से बिल अच्छे से बिल्कुल बनाते हों डेजाइन के ऊपर से आप पुरा स्टीचिंग कर दीजेगा लैस का यहां से देखिए थोड़ा सा वी सेप में गला है तो लैस को फोल्ड करके वी सेप में बना लीजेगा और कॉर्णर करते हुए जिससे यह डेजाइन आज सके अच्छे से और जहां से भी कॉर्णर है वहां से लैस को अच्छे से पुरा फोल्ड करके कॉर्णर बना कि देख लीचे मैंने एक साइट से पुरा लैस की स्टीचिंग कर दिया है दूसरे साइट से भी अच्छे से पुरा लैस बराबर करते हैं पूरा स्टीचिंग कर लेंगे कमप्लीटली देखे मैंने पूरा लैस की स्टीचिंग कर दिया है अब इस पर डिजाइन बनाएंगे तो डिजाइन बनाने के लिए पट्टी की मैंने लंबाई देखिए जो है साड़े पांच इंच रखिये चोड़ाई छे इसको डबल फोल्ड करेंगे और इसकी बास स्टीच कर देंगे तो आप वीडियो में देख लीजिए मैं कैसे स्टीच कर रहे हूं सेम ऐसे आप भी स्टीच कर लीजिएगा सेम उसी साइज की दोनों पट्टी है इसकी लंबाई जो है वो साड़े 5 इंच चोड़ाई 6 इंच रखिये अब इसको पलट कर सीधा कर कि यह सीधी हो चुकी है हाथों के साथ थोड़ा प्रेस कर लीजिएगा दोनों को अब इस पर डिजाइन बनाने के लिए पहले इसको साइड में करेंगे और यह मैंने डोरी ली हुई है मार्केट में आपको डोरी मिल जाएगी और मैंने कुछ कपड़े स्क्वायर में करके निकाल दीजिएगा अब इसको पलट कर सीधा कर लेंगे अब दूसरे साइड से भी से मैंसी फ्लावर बनाएंगे तो मैं आपको दिखा देती हूं देखिए मैं क्रॉस में फोल्डिंग करके कपड़े से फ्लावर बना रहे हूं से मैंसे आपको बनाना है कि मैंने फ् लटकर सीधा कर लेते हैं यह सीधा हो चुका ऐसे जो बच्चा हुए सब मैंने देखिए बना लिया है अब मैंने जो यह डोनों पट्टिया बनाई हुए थी डिजाइन के लिए इसके विल्कुल बीच से हम मार्क करेंगे आप देख लीजे मैं विल्कुल मीड से इसके मार कर रही हूं ऐसे आप पुरा मारक कर लीजेगा दोनों पट्टियों पर अब यहां से डिजाइन बनाएंगे तो नीडल की सायता से देखिए मैं कैसे डिजाइन बना रही हूं से मैं से डिजाइन बनाना है नीडल की सायता से यह देखिए एक मैंने बना लिया है यहां से हम अच्छे सीसको बांद लेते हैं से मैंसे दूसरा भी बना लेंगे तो मैंने देखिए दूसरा कैसे मैं बना रही हूं ऐसे बनाना है तो देख लीजे मैंने दोनों डेजाइन को completely बना दिया है अब जो मैंने डोरी वाली डेजाइन बनाई थी उसको ले लेंगे और इससे जो है हम अभी जो डेजाइन बनाए इससे डेकुरेट कर देंगे ताब वीडियो में देख लीजे मैं कैसे इसको बना रहे हूं जाएगा मैं कैसे इसको बांद रहे हैं आपको समझ में आ रहा होगा ऐसे हम डोरी वाली डेजाइन को दोनों को बांद लेंगे अब इसको मुझे ब्लाउज के साथ में ज्वाइंड करना है तो मैं ब्लाउज ले लिया है अब इसके मिड़ से बिल्कुल नीचे के साइड से दोनों डेजाइन को हम रख लेते हैं तो बिल्कुल बराबर में दोनों डेजाइन को देखे मैंने रख लिया अब यहां से पहले हम लैस लगाएंगे तो आप देखते हैं आपको समझ में आ जाएगा कैसे मैं लैस लगा के डिजाइन को बना रही हूँ से मैं ऐसे बनाना है आपको और जहां से भी कॉर्नर हो वाँ से फोल्ड करके लैस को बिल्कुल घुमाते हूँ बनाईएगा तब ही ये डिजाइन अचछी दिखेगी देख लीजे मैं डिजाइन को कैसे स्टीच कर रही हूँ इसके साथ मैं आपको वीडियो में बिल्कुल क्लेट दिख रहा होगा से मैं ऐसी डिजाइन को जो यह लैस के साथ में स्टीचिंग कर रहा है तो एक साइट से स्टीचिंग कर लेंगे और यहां से जो मेरा डिजाइन का फैब्रिक एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको हम कटिंग करके पुरा निकाल देते हैं कि यह मैंने फैब्री को कट करके देखी निकाल दिया है अब इसको हम सीलाई लगा के दूसरे साइट से भी स्टिच करेंगे तो देख लीजे मैं दूसरे साइट से भी लैस को बिलकुल बराबर गुमाते में पूरा स्टीचिंग कर दिया है तो यह कमप्लीटी हो चुक है एक साइट से दूसरे साइट से भी ऐसे बिलकुल बना देंगे लैस को तो मैंने दोनों साइट से देखे कम्पलीटली पृरा लेस खी स्टीचिंग कर दिया है मेरी ब्लाओ डिजाइन विल्कुल कम्पलीट अगर आपको मेरी ये सिंपल सी ब्लाओ डिजाइन अच्छी लगी हो तो प्लीज फ्रेंट मेरे साथ मेरी वीडियो में से ऐसी बने रहेगा चलिए फ्रेंट मिलते नए वीडियो में नए डिजाइन के साथ जो ऐसे लेटिश ठो ब्यूटिफूल हो थैंक्स पर वाचिंग बाई बाई